सूपब, एक्सिलेंट, फेंटेस्टिक भाई ये वर्ट्स भी काफी कम बढ़ने वाले हैं आज जो क्वालिटी में आप लोगे लेकर आया हूँ एंड एम शूर ऐसी क्वालिटी आप लोगों सिर्फ गूगल फोटोस में ही देखियोगी रियल में नहीं एंड इस चीज की भी माँ आप लोगों को गैरंटी देता हूँ कि ये कदर आप में से सिर्फ 5% लोगों नहीं रियल में देखा होगा एंड हमेशे माँ आप लोगों कहता हूँ कि अमेरिकन बुली में बहुत सो अलग अलग साइजेस होते हैं जिसमें से सबसे चोटा साइज है माइक्रो और सबसे बड़ा साइज है एक्सल तो आज माँ आप लोग ले सबसे चोटा साइज लेकर आया हूँ जो है माइक्रो साइज जै गाइस यह जो पपीज हैं यह माइक्रो साइज में हैं तो आज आप लोग को अमेरिकन बुली के एक्जोटिक पपीज देखने को मिलेंगे और यह कलर आप लोग को इंडिया में शायद ही किसी और के पास देखने को मिलें उस इतना ही निवाई जब आप लोग इनके फादर को देखोगे तो आप लोग की आखे फटी की फटी रह जाएंगी क्योंकि भाई कोटी हितनी जबर रसता है और यह पपीज भी वैसे ही होने वाले हैं तो अगर आप लोग इन पपीज को परचेस करते हो तो आप लोग सबसे अलग होने वाले हो क्योंकि ऐसी क्वार्टी ऐसा गलर आप लोग के आस पास तो क्या आप लोग की सीटीज में मिलना काफी मुश्किल है और गैस माइक्रो साइज को परचेस करने का फाइदा यह होता है कि अगर आप लोग city's के अपार्टमेंट्स या फ्लेट्स वगरा में रहते हैं तो वहाँ पर easily आप लोग इस बीड को रख सकते हो वैसे दोस्तों जो जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं मैं उन सभी से एक question करना चाहूँगा कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो इस कलर के पपीज को purchase करना चाहते होंगे तो अगर आप लोग भी उनी में से एक हैं तो comment section में लिखके जरूर बताएं वैसे ये चीज़ भी मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि American Bulli बहुत ही muscular dogpeed है लेकिन सबसे muscular जो दिखते हैं वो है micro size वैसे इन पपीज में जो जो colors आप लोग को मिलने वाले वो है लिलक मारले, blue मारले and full blue color भी आप लोग को मिल जाएगा वैसे लिलक मारले में आप लोग को सुर्फ male पपीज ही मिलेंगे लेकिन blue मारले में आप लोग को male और female दोनों मिल जाएगे वैसे गाईस अगर इन पपीज की mother के बारे में बात करें उसकी photo videos तो मेरे पास available नहीं है बट वो import की granddaughter है लेकिन अब यहां से बात स्चार्ट होती है इन पपीज के father के बारे में तो कोईस इसके बारे में आप लोग को और कुछ भी पूछना तो भाई आप लोग टाइक टोगोने से contact करके हर एक चीज अच्छे से clear कर सकते हैं उनरा contact number आप लोग को description box से मिल जाएगा तो चली दोस्तों अब बात कर लेते हैं इन पपीज की बाखी की information के बारे में तो सबसे पहले अगर इन पपीज की age के बारे में बात करें तो ये top quality पपीज 55 days के हो चुके हैं और ओनर की जो location है वो है Delhi NCR से बट भाई unfortunately आप लोग को इन पपीज पर या delivery नहीं मिल पाएगी आप लोगो खुदी ओनर को visit करके इने purchase करना होगा बट निराश होने की जुरूद नहीं बाई अगर आप लोग इने purchase करते हो तो इनके उपर delivery आप लोग को मैं provide करा दूँगा इनका इस most लोग excited होगे इनके price के बारे में जानने के लिए वैसे आप लोगो इतना तो बता सकता हूं कि इन सभी का price अलग अलग है बट मुझे exact price के बारे में पता नहीं है कि उन्हेंने इनका price का decide किया है तो वो चीज आप लोगो खुदी ओनर से contact करके पता करना होगा कि पपीस का price गया होने वाला है तो guys I am sure आज की वीडियो और पपीस की quality और उनका color आप लोगो को काफी पसंद आगा तो प्लीज वीडियो को like चरूब करें और ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को भी subscribe कर लें So मिलता हूं आप लोगो से नेक्ट वीडियो में Take care and bye bye